हेलो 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 तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि DAC क्या होते हैं, DAC क्यों होते हैं और DAC किन्हें लेने चाहिए और Audiocular का D eight zero seven DAC के बारे में भी बात करेंगे, क्यों वो आपको लेना चाहिए या क्यों वो एक अफोर्डेबल बजट में अच्छा है। सो हे व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है सात्विक, लेट्स गेट स्टार्टेड। हाँ तो देखो, सबसे पहले मैं आपको कोई DAC का वीडियो बनाता और आपको सजेस्ट करता, उससे पहले आपको DAC के बारे में एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मार्केट में बस लोग बेचना चाह रहे हैं डैक्स को, पर ये आपको भी नहीं पता कि क्यों आपको लेना चाहिए और क्या वाकई आपके लिए यूजफुल है DAC. DAC यानी कि डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर, मतलब ये डिजिटल में जो सिग्नल्स होते हैं उन्हें एनालॉग में कन्वर्ट कर देता है। तो देखो, जो एनालॉग डेटा होता है जिसमें हमारा म्यूजिक रिकॉर्ड होता है, वो क्या होता है, वो एक चेंजेबल डेटा होता है, वो कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, वेव्स में होता है, सिग्नल्स होते हैं, इलेक्ट्रिक सिग्नल्स उन्हें बोल सकते हैं हम। वेयर जो डिजिटल डेटा होता है वो एक फिक्स्ड डेटा होता है, वो कांस्टेंट रूप से इंक्रीमेंट हो रहा होता है। हमारा जो कंप्यूटर है या फिर जो हमारे डिवाइसेस हैं वो कुछ इस तरह से फंक्शन करते हैं कि वो डिजिटल डेटा ही स्टोर करते हैं, वो एनालॉग डेटा नहीं स्टोर करते हैं, क्योंकि एनालॉग डेटा स्टोर करने के लिए आपको इनफाइनाइट स्टोरेज चाहिए, बहुत ज़्यादा ही स्टोरेज चाहिए। तो क्या होता है कि जो हमारा डेटा होता है, जो भी हम गाने वाने रिकॉर्ड बनाते बनाते हैं, वो एक डिजिटल डेटा में स्टोर होते हैं, बेसिकली बाइनरी में, जीरो वन में, और फिर उसमें कुछ मैथ्स के कॉम्प्लेक्स लग के वो कन्वर्ट होता है एनालॉग में। तो ये होता है डिजिटल टू एनालॉग। और ये काम कौन कर रहा होता है? ये काम हमारा DAC कर रहा होता है। तो जो M P three dot M P three है, चलो स्पॉटिफाई या कुछ भी है, जब आप उन्हें प्ले करते हो तो वो एक डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट कैसे कर रहा है, आपके फ़ोन के अंदर three point five M M jack जो अंदर आप जिसमें पोर्ट में अपना ईयरफोन, I am, headphone लगाते हो, वो बेसिकली एक DAC होता है अंदर। तो वो क्या करता है, वो उस स्पॉटिफाई के डेटा को लेता है और वो कन्वर्ट करके आपको ईयरफोन के थ्रू एनालॉग सुनाता है। तो अब यहाँ पे सवाल उठता है, भैया हमारे फ़ोन में है तो हम क्यों लगाएं DAC? बिल्कुल सही बात है। अगर तुमने एक चीज़ नोटिस की होगी कि जो पुराने टाइम थे, अगर आपने थोड़े भी काफ़ी टाइम से फ़ोन वोन यूज़ कर रहे हो तो तुम्हें पता होगा कि जो नोकिया वगैरह के पहले फ़ोन आते थे या सोनी वगैरह के आते थे, उनमें तुमने एक चीज़ नोटिस की होगी कि उनमें ईयरफोन से आउटपुट बहुत बढ़िया आता था। या फिर सैमसंग की एस सीरीज जो आती थी, S seven, S eight, S nine, इनमें भी आउटपुट ऐसे लगता था कि वाह भाई क्या मजा आ रहा है। तो बेसिकली इनमें ना DAC जो लगे होते थे वो अच्छे लगे होते थे, बट अब स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर्स इतना ज़्यादा उसको ध्यान नहीं देते, उसको ऐसे लेस प्रायोरिटाइज किया जाता है। तो क्या करते हैं कि अपना प्रॉफिट बढ़ाने के लिए चीपर DAC लगा देते हैं, लगे होते हैं आपके फ़ोन्स में, तो उस लेवल का आपको आउटपुट नहीं मिल पाता है। तो इसीलिए हम एक एक्सटर्नल DAC यूज़ करते हैं। DAC अब कई तरह के आते हैं, बट हम अभी इस वीडियो में मोस्टली मुझे लगता है आप स्मार्टफोन के साथ ही यूज़ करना चाहोगे तो हम पोर्टेबल डैक्स के बारे में बात करेंगे जो जो usually type C to three point five M M होते हैं। और एक और बहुत बड़ा जो रीज़न है वो हमें DAC यूज़ इसलिए करना चाहिए एक्सटर्नल, क्योंकि क्या होता है ना, कई बार जो हमारे headphones होते हैं या IEMs होते हैं, उन्हें जितनी पावर चाहिए होती है उतना आपका जो डिफ़ॉल्ट DAC जो आपके फ़ोन में लगा होता है वो दे नहीं पा रहा होता है। तो जो उनका बेस्ट होता है वो कई बार यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं IEMs या फिर headphones, जो स्टूडियो headphones आते हैं वो वगैरह। तो उनके लिए हम क्या करते हैं, DACs यूज़ करते हैं, ताकि क्योंकि DAC जो है वो मैक्सिमम पावर खींच पाते हैं। तो DAC को अगर हम ईजिली उसमें करें तो DAC आपका ईयरफोन या फिर IEM अगर वो गंदा साउंड करता है तो उसको अच्छा नहीं बना देता है। वो क्या करता है, एक आपको अच्छी पावर देता है आपकी डिवाइस पे और आपको अच्छा रेजोल्यूशन देता है। अब अगर कोई IEMs में बेस नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि DAC लगा के वो बेस बढ़ा देगा या ट्रेबल बढ़ा देगा, वो वैसा ही साउंड करेंगे। हाँ, ये ज़रूर होगा कि उतनी अगर आपके मॉनिटर्स या headphones को पावर नहीं मिल पा रही हो तो DAC वो पावर आपको ला के दे दें ताकि आपके जो एक मैक्सिमम जो जनरेट हो रहा हो ना वो जनरेट हो पाए, आपके IEMs आपको वो दे पाए आउटपुट। और अगर आप ऐसे हाई रेजोल्यूशन म्यूजिक सुनना चाहते हो, हाई रेस एप्पल म्यूजिक पे, या फिर आपके पास फ्लैक वगैरह पड़े हुए हैं म्यूजिक आप डाउनलोड करके रखते हो, then आपको DAC यूज़ करना चाहिए ताकि आपको हाई रेजोल्यूशन मिल पाए, क्योंकि गाने का जो हाई रेजोल्यूशन है वो आपको दिलवाने के लिए आपको एक DAC की ज़रूरत पड़ेगी। बट वहीं पे अगर आप स्पॉटिफाई या किसी पे भी डेटा सेवर मोड ऑन करके सबसे लोवेस्ट क्वालिटी में गाने सुन रहे हो, तब आप DAC सोचो भी मत, दूर ही रहो उससे, क्योंकि कोई फायदा नहीं है। ये सिर्फ तब होगा जब आप एक बेस्टेस्ट क्वालिटी में म्यूजिक स्ट्रीम कर रहे हो, समझ रहे हो, जितनी अवेलेबल है उतनी में, तो जो आपको म्यूजिक है वो आपको डिफरेंट फील होगा। और जो बजट DACs आते हैं ना इस में, वो ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं यार, उनमें कोई नहीं होता है, बस फर्क ये होता है कोई ज़्यादा पावर जनरेट कर रहा होता है, कोई कम पावर। बट एक जो नॉर्मल DAC आते हैं वो काफ़ी होते हैं आपके बजट IEM को पावर करने के लिए, उन्हें इतनी भी पावर नहीं चाहिए आपके IEMs को। मैं काफ़ी टाइम से टेस्ट कर रहा हूँ Audiocular का D A zero seven, ये हज़ार रुपये के अराउंड आता है, तुम इसे डेफिनेटली ले सकते हो, काफ़ी अच्छा है, आप इसको यूज़ कर सकते हो, इसकी क्वालिटी अच्छी है एंड टाइप सी और थ्री पॉइंट फाइव टू कन्वर्ट करता है, और मुझे काफ़ी पसंद आया, मैंने काफ़ी सुना, बहुत अच्छा आपको फ़र्क देखो, आप जब सुनोगे तो डेफिनेटली आपको एक डिफरेंस फील होगा। यूजुअली स्मार्टफोन्स के DAC इतने अच्छे नहीं होते हैं, क्योंकि मेरे डिवाइस का भी इतना अच्छा नहीं था, इसीलिए मुझे फील हुआ। अगर यहीं पे मेरे स्मार्टफोन में एक अच्छा DAC लगा होता तो मुझे इसमें डिफरेंस फील नहीं होता, और अगर एक DAC आपको डिफरेंस फील करा रहा है तो हो सकता हो वो DAC अच्छा ना हो, क्योंकि DAC एक हाई रेजोल्यूशन, ऐसा नहीं है आपको कि वो बेस वॉल्यूम बढ़ा दे, बेस बढ़ा दे, DAC आपको एक रियल साउंड फील कराना चाहिए, ठीक है। अब सिंस अगर तुम मेरे फ़ोन में DAC अच्छा होता तो हो सकता है मुझे इससे डिफरेंस फील ना होता। तो अगर आपका कोई फ़ोन है एक बार चेक करो जाके, क्या हो सकता है उसमें अच्छा DAC लगा हुआ। बट हाँ, अगर आपका फ़ोन थोड़ा सा ऐसा है कि हाँ नहीं मज़ा आ रहा है, IEM भी आपने अच्छे ले लिए पर मज़ा भी नहीं आ रहा है, तो हो सकता हो आपका जो इंटरनल DAC वो अच्छा ना हो, तो आपको इसके साथ जा सकते हो। और अगर आप apple users हो तो जो एप्पल का नॉर्मल डोंगल आता है आप वो ले सकते हो, वो भी मोर देन इनफ है और आपके IEMs को, जो बजट IEMs है उनको पावर करने के लिए काफ़ी पर्याप्त है और काफ़ी अच्छा है। बट एक सैड थिंग ये है कि मैंने पढ़ा रेडिट वगैरह पे भी कि वो जो एप्पल का डोंगल है वो एंड्रॉइड के साथ इतना अच्छा वर्क करता नहीं है। I don't know why Apple do this, but हाँ वो नहीं वर्क करता है। वो टाइप सी टू थ्री पॉइंट फाइव ही है, बट वो इतना अच्छा वर्क नहीं करता है। वो एप्पल डिवाइसेस के साथ ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। तो तुम्हारे पास अगर वो है तो तुम वो ट्राई कर सकते हो। बट हाँ ये अच्छा है, मैंने यूज़ किया और मुझे काफ़ी सही लगा, आप ले सकते हो। काफ़ी आपका फील होगा लाउड, थोड़ा सा लाउडनेस बढ़ जाती है क्योंकि टाइप सी से पावर आप जनरेट कर रहे होते हो, तो आपको थोड़ी और पावर मिलती है, तो थोड़ा सा म्यूजिक और लाउड हो जाता है। और बाकी मार्केटिंग गिमिक में मत पड़ना, बहुत सारे तुम्हें लोग मिलेंगे ऐसे बताते हुए कि ये आवाज़ बढ़ा देगा, ये बेस बढ़ा देगा, ये दो हज़ार का, पच्चीस सौ का। नहीं, अगर आपके पास एक बजट IEM है दो ढाई तीन हज़ार रुपये तक के, आपको पाँच हज़ार रुपये का DAC खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको IEM महंगा खरीदने की ज़रूरत है, समझ रहे हो। बैड IEMs बैड ही रहेंगे DAC के साथ, अच्छे नहीं हो जाएंगे। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा पैसे मत खर्च करो और ये थोड़ा सा अपना दिमाग भी लगाओ कि सामने वाला जो बोल रहा है ऐसे उसको आंख बंद करके मत मानना, इवन मेरी भी बात। तो सब कुछ समअप करते हुए मैं यही कहना चाहूँगा, आपके मन में अगर ये सवाल है क्या मैं DAC खरीदूँ कि ना खरीदूँ, देखो अगर आप एक कैजुअल लिसनर हो और आप मोस्टली बाहर गाने सुनते हो ट्रेवल लेवल करते हुए, तो हो सकता हो आप इंटरनेट सेव मोड पे लगा रखे हो, स्पॉटिफाई वगैरह से आप हाईएस्ट क्वालिटी पे स्ट्रीम ना कर रहे हो, तो आपको DAC की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, अगर आप ऐसे म्यूज़िक लवर हो और आपने इसे डाउनलोड करके रखे हैं गाने फ्लैग वगैरह के, डॉट फ्लैग फाइल होती है उनके, और आप पैशनेट हो म्यूज़िक के बारे में, आपको म्यूज़िक सुनना पसंद है, तो आप ज़रूर DAC को यूज़ कर सकते हो, आपको काफ़ी फ़र्क देखने को मिलेगा। एंड या I hope मैं आपका एक डाउट क्लियर कर पाया हूँ और आपके प्रति ऑनेस्ट रह पाया हूँ। So yeah that's it for this video, और इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हो। तो बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए, सी यू.